Hello everyone, welcome to HK education and we will discuss about female external genitalia. आज हम पढ़ेंगे female external genitalia के बारे में जिसका दूसरा नाम क्या है? बल्वा. ठीक है? इसे हम बल्वा भी कहते हैं. तो female external genitalia के बारे में आज हम समझते हैं कि female genital या external genitalia कैसा दिखता है? उसका structure क्या है? और उसके कुछ functions क्या है? तो अगर हम बात करें female external genitalia की या गुलबा की उसमें हमें कुछ दिखते हैं अगर हम बात करें उसमें structure से हमें क्या दिखते हैं? उस इस structure में दिखते हैं monus pubis. ठीक है? तो अगर मैं बात करें monus pubis की, तो monus pubis जो है, यह adipose tissue और यहां पर क्या होगा? hairs की growth होते हैं. तो अगर हम बात करें monus pubis की, monus pubis की बात करें, तो monus pubis में में दिखता क्या है? Adipose tissue, मतलब fatty tissue होता है plus, क्या होते हैं वहाँ पे? Hears की growth होती है Hears होते है, मतलब pubic hairs होते है तो अगर हम इसकी बात करें bonus pubis की तो bonus pubis में क्या होता है? Adipose tissue, fatty tissue होता है और hairs की growth होती है इसका function क्या है? इस region का?